Coronavirus के खतरे को देखते हुए देश भर में lockdown को सत्रह मई तक के लिए बढ़ा दिया गया था। वहीं lockdown तीन पॉइंट ज़ीरो में सरकार ने कई क्षेत्रों में छूट भी दी थी। देश के पूरी तरह बंद होने के कारण न सिर्फ देश को नुकसान झेलना पड़ रहा है, बल्कि मजदूरों और गरीबों को भी इसका काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा है। वहीं अभी भी देश को कोरोना से मुक्ति नहीं मिली है। ऐसे में lockdown खुलने की इस बार भी उम्मीद कम ही नजर आ रही है। ऐसे में सरकार की योजनाओं पर भी कई सवाल उठाए जा रहे हैं। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ऐसे भी संकेत मिल रहे हैं कि देश में आर्थिक गतिविधियों में तेजी लाने के लिए सरकार नए नए कदम उठा सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस बार भी lockdown को बढ़ाया जाता है तो फिर इस बार कई बदलाव देखने को मिल सकते हैं। lockdown के मौजूदा फेज में किसी भी इलाके में कोरोना के ज़्यादा केस आने के चलते पूरे ज़िले को Red Zone में डाल दिया जाता है, लेकिन इस बार ऐसी योजना बनाई जा रही है कि पूरे ज़िले को Red Zone घोषित न कर सिर्फ उन इलाके को इस दायरे में रखा जाएगा जहां कोरोना के मरीज हैं। कयास लगाए जा रहे हैं कि देश में आर्थिक संकट से उभरने के लिए कंटेनमेंट जोन्स के बाहर आर्थिक गतिविधियों की मंजूरी दी जा सकती है। वहीं lockdown तीन पॉइंट ज़ीरो लागू करते हुए कई क्षेत्रों में भी रियायत दी गई थी, लेकिन इसके बावजूद निर्माण कार्यों में कोई नहीं आ रहा। बता दें कि सोमवार को प्रधानमंत्री मोदी सभी मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मीटिंग करेंगे, जिसमें वो सभी मुख्यमंत्रियों के साथ lockdown खोलने और राज्यों में कोरोना की स्थिति के बारे में बात करेंगे। बताया जा रहा है कि इस दौरान lockdown खोलने या कोई बड़ी छूट देने जैसे फैसलों पर भी चर्चा हो सकती है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.